कुरोना महमारी के चलते घर लोटे प्रवासी मजदूर विहार जुनाओं का नतीजा बदल सकते हैं बिहार लोटे प्रवासी मजदूरों की बड़ी संख्या को मद्दाता सूची में जोड़ा गया है ऐसे में कम अंतरवाली सीटों पर प्रवासीों का वोट जीधार तैय कर सकता है चुनाओं आयों के आकड़े की मुताबिक इस बार करीब सरसट लाग नए मद्दाता बन है जिनमें प्रवासीों की संख्या 16,24,000 है इनके अंदर बेरोजगार होने और मुश्किल हालात में कर्म भूमी से बेस्थापिक होने का दर्ण बढ़करा रहा है हाला कि इनमें से कुछ को घड में भी रोजगार मिल चुका है किन्टु कई को फिर लोट कर जाना पड़ा है बिहार में एक ट्रेंड और देखा जाता है कि चुनाओं के समय प्रवासी लोग अपने अपने गाउं लोट कर आते हैं मनपसंद उमिद्वारों के पक्ष में ब विपक्ष इसके बाद जब मौझूदा केंद सरकार से जब प्रवासी मजदूरों के मरने वालों की संख्या जब मांगी गई तो सरकार ने अपने हाथ खड़े कर लिए ऐसे में बिहार एंडिये पर कितना भरोसा करती है यह देखना दल्चस्प होगा प्रवासी मजदूर सबसे कम 10557 प्रवासी मर्दाता लखी सराइक है जहानावाद अरवल भावलपूर मदूबनी पुर्वी चंपारन समस्तिपूर और सारण में लोटे सभी प्रवासी मजदाता सुची में शामिल कर लिए अब मुख्य निर्वाचन परादिकारी संजय कुमार सिंग ने बता 272 प्रवासी पहले से मद्दाता सुची में शामिल इसके अलावा 2,30,812 प्रवासी को अभ्यान चलाकर मद्दाता बनाया गया है